हेलो दोस्तो वेलकम बैक तो दी चैनल आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे उस इंपोर्टेंट अपडेट के बारे में जो कल रात को आया था क्लास 9-12 के लिए कि आपका फर्स्ट एक्जाम होने वाला है उसका टाइम टेबल ओफिशली रिलीज भी कर दिया गया है और आपने वो टाइम टेबल देख भी लिया होगा तो हम उस सर्कुलर को अच्छे से समझेंगे मैंने आपके लिए सारे पॉइंट्स हाइलाइट कर दिया है मैं आपको वो सारे पॉइंट्स बताऊंगी एंड अट लास्ट हम बात करेंगे कि अब आपको प्रिपैर कैसे करना है टाइम टेबल आपका कैसा होना चाहिए ओवरल कहूं तो ये विडियो बहुत इंपोर्टन्ट होने वाला है तो यहाँ पर देखो सबसे पहले यहाँ पर फोस्ट जो पॉइंट है वो ये है कि क्लास 9-12 का एक्जाम होने वाला है फोस्ट एक्जाम कब से होने वाला है डेट क्या है तो जो डेट है वो है 18 अक्टूबर से लेके 27 अक्टूबर तक यानि कि 18 October से लेके 27 October तक आपके exams है Second point देखो यहाँ पे देखो कुछ subject के papers आपको government की तरफ से मिलेंगे कुछ subject के papers आपके school वाले ही बनाएंगे तो कौन से papers आपको government की तरफ से मिलेंगे तो class 10th की बात करें तो गुजराती, FLSL, Maths, Science और SS इन सबका paper government की तरफ से आएगा class 11 और 12 science stream की बात करें तो English, FLSL, Chemistry, Physics, Bio, Maths इनका paper government की तरफ से आएगा class 11, 12 commerce stream की बात करें English, FLSL, Account, OC, Economics, Statistics इसका paper आपको government की तरफ से आएगा नव देखो जो बाकी जो subjects बच्चे उनका paper आपके school में ही prepare किया जाएगा और वो exam कब है वो आपके school वाले ही बताएंगे कि उस subject का exam कब है लैक हिंदी हो गया, SP हो गया, computer हो गया इसका exam कब है, इसका portion क्या है ये सब आपके school वाले आपको बता देंगे उसका paper आपके school वाले ही prepare करेंगे नव याँ पे एक और important चीज़ ये है कि ये जो आपका first exam है वो board की तरफ से जो भी paper आया है जो time दिया गया है वो सब भी school को follow करना है ऐसा नहीं कि हम बात में ले लेंगे या फिर ये वाला subject तब ये वाला subject तब ऐसा नहीं चलेगा पर जो next important बात जो आपको ध्यान में रखनी है वो है course के बारे में तो देखो जो class 9-12 जो आपका exam है उसमें क्या आएगा आपको course क्या होगा तो June से September तक आपको जो भी पढ़ाया होगा जो भी course आपका complete कराया होगा वही आपका syllabus होगा वही आपको exam में पूछा जाएगा again एक बहुत important चीज तो यहाँ पे आपको 100% syllabus आने वाला है last year कैसा हुआ था 30% cut हो गया था बट इस साल ऐसा कुछ भी नहीं है अभी तक आपको 100% prepare करना है कुछ भी cut नहीं हुआ है अब देखो एक important चीज pattern के बारे में so यहाँ पे class 9 to 11 और class 12 commerce stream का pattern कैसा होगा तो 20% आपको आएंगे short answer short answer in the sense one marker यानि की mcq या one mark sentence वो सब और बाकी के 80% आपका जो paper होगा उसमें क्या होगा तो उसमें होगा आपका 2 marker, 3 marker, 5 marker बाकी सिर्फ class 12 science stream का pattern कैसा होगा 50% mcq and 50% question answer नो यहाँ पे जो next important चीज है वो भी आप देख लो तो यहाँ पे class 9, 11 commerce stream हो या science stream हो उनका जो exam होगा वो 50 mark का होगा और उनको 2 घंटे दिये जाएंगे जबकि class 10th का जो exam होगा वो होगा 80 mark का और उनको मिलेंगे 3 घंटे class 12 चाहे science stream हो या commerce stream हो उनका जो exam होगा वो 100 mark का होगा और उनको 3 घंटे दिये जाएंगे तो यहाँ पर बाकी के जो points है वो है school वालों के लिए तो हमें इस पे ध्यान नहीं देना है अगर आप student हो और class 12 commerce stream के student हो तो यह 3 points पे आप ध्यान दो जो मैंने यहाँ आपके लिए लिखे हुआ है तो देखो यार मैं आपको time table एक बना के देने वाले हूँ प्लस मैं आपको subject wise strategy भी बताऊंगी और मैं आपको important questions भी देने वाले हूँ class 12 commerce stream now देखो 18 से आपके exams है तो आपको कैसे prepare करना चाहिए account आपको कैसे prepare करना चाहिए state, OCE को हम सब के videos आपको बना के देने वाले हैं प्लस मैं आपको important questions भी देने वाले हूँ इन सब के videos हमारे channel पर अब आते रहेंगे okay so that's it for today's video I hope आपको सब कुछ समझ में आया होगा अगर आपको ये PDF चाहिए तो आप मेरे Telegram चैनल से ले सकते हो जाके जिसका link मैंने description में दिया है and एक बहुत important चीज जो मैं बताना भूल गई exam online होगा या offline होगा तो देखो यार बहुत ज़्यादा chances है के exam offline ही होगा तो आप उसी हिसाब से prepare करना Thank you so much for watching